नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ रंजन सिंह। राज्यपाल और शिक्षा विभाग में लगातार टकराव चल रहा था। टकराव सिर्फ पत्र तक था, लेकिन जिस प्रकार से patna यूनिवर्सिटी की स्थापना दिवस थी, वहां पर राज्यपाल ने अपने संबोधन के दौरान कई कड़े शब्दों का इस्तेमाल किया और शिक्षा विभाग के अधिकारी पर जो है वो जमकर बरसे। साथ ही साथ मुख्यमंत्री Nitish Kumar भी वहीं पर मौजूद थे और तमाम बातों को मुख्यमंत्री सुन रहे थे। और सुनने के बाद Nitish Kumar जो bihar के मुख्यमंत्री हैं वो अब हरकत में आ गए हैं और उन्होंने जो शिक्षा विभाग के मंत्री और जो अपर मुख्य सचिव हैं शिक्षा विभाग के, उनको भी जो है बुला लिया है अपने एक अन्य मार्ग में। और यह सवाल इसलिए उठा क्योंकि कुलाधिपति को ही जो है K K Pathak ने पत्र लिख दिया था और उसके बाद ये पूरा विवाद शुरू हो गया, जिसके बाद राज्यपाल ने अपने कड़े तेवर दिखाए। मुख्यमंत्री Nitish Kumar से सबसे पहले मुलाकात करने के लिए bihar के शिक्षा मंत्री पहुंचे और उसके मुलाकात के बाद जो है K K Pathak सीएम हाउस पहुंचे। वहां पर लंबी बात हुई है। कहा जा रहा है कि जिस तरीके से राज्यपाल ने कड़े तेवर दिखाए हैं तो अब मुख्यमंत्री भी चाहते हैं कि तमाम जो अधिकारी जिस तरीके से पत्र लिखा है उन्होंने, उन तमाम विषयों पर अब मुख्यमंत्री की नजर। bihar में शिक्षा विभाग और राजभवन के बीच जारी विवाद के दौरान सूबे के शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर ने मुख्यमंत्री Nitish Kumar से मुलाकात की है। जानकारी के मुताबिक मुख्यमंत्री आवास जाकर प्रोफेसर चंद्रशेखर ने सीएम Nitish Kumar से मुलाकात की। बड़ी बात यह है कि शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव K K Pathak ने भी सीएम हाउस जाकर मुख्यमंत्री Nitish Kumar से मुलाकात की है। हाल ही के दिनों में राजभवन और शिक्षा विभाग के बीच हुए विवाद के इस मुलाकात को बेहद अहम माना जा रहा है। गौरतलब है कि शिक्षक दिवस के दिन यानी 5 सितंबर को bihar के शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर ने राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर से मुलाकात की थी। यह मुलाकात तकरीबन 20 मिनट तक हुई थी। गौरतलब है कि शिक्षा दिवस के मौके पर patna यूनिवर्सिटी के एक कार्यक्रम में राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर सीएम Nitish Kumar की मौजूदगी में शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव K K Pathak पर जमकर भड़के थे। पीयू के कार्यक्रम में बोलते हुए राज्यपाल ने कहा था कि एक तरफ प्रशासन होगा, एक तरफ शासन होगा और एक तरफ राजभवन होगा, ऐसा नहीं, तीनों को साथ में बैठकर विचार करना होगा। हम तीनों को तीन दिशा में जाने की आवश्यकता नहीं है। इसके साथ ही राज्यपाल ने कहा कि जब हमें ऐसे प्रश्न आते हैं कि जब शिक्षा विभाग से एक सचिव पत्र लिखता है और चांसलर के अधिकारियों को चुनौती देता है, क्या आवश्यकता होती है? कुलाधिपति से पूछते हैं कि आपकी ऑटोनॉमी क्या है? क्यों भाई, ऑटोनॉमी से आपको क्या दिक्कत हो रही है? शिक्षा विभाग के एक सचिव के ऐसे पत्र लिखते हैं, उनको ऐसा साहस कैसे हुआ, किसके कारण साहस हुआ। गवर्नर ने तंज कसते हुए कहा कि जो विश्वविद्यालय के कुलाधिपति को इतना सम्मान करते हैं, वे यूनिवर्सिटी के कुलाधिपति को अध्यक्ष या प्रोफेसर शिक्षक हो उनका कितना सम्मान करते होंगे, यह समझा जा सकता है। क्या इसके लिए हमने अपने भीतर झांकने की आवश्यकता नहीं है? और जिस प्रकार से मुलाकात हुई मुख्यमंत्री Nitish Kumar और जो राज्यपाल हैं उनके बीच मुलाकात हुई थी, और राज्यपाल ने इस बात को खुद कहा था कि हमारे और मुख्यमंत्री Nitish Kumar के बीच कोई विवाद नहीं है, हम लोग आपस में बैठकर बात कर सकते हैं। और अब जब मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने तलब किया है प्रोफेसर चंद्रशेखर को और उसके बाद K K Pathak को, और इन तमाम विषयों को लेकर चर्चा हुई है कि किस तरीके से राजभवन और शिक्षा विभाग के बीच जो खटपट चल रही है उसको ठीक किया जाए। अब देखना होगा कि आखिरकार आने वाले वक्त में क्या K K Pathak जिस तरीके का निर्णय निकाल रहे हैं तो क्या उस पर लगाम लग जाएगा। ये तमाम चीजें आने वाले वक्त में ही साफ होगा। News4Nation के साथ नमस्कार।